Hello and welcome back again guys, आप सभी का स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले वीडियो के अंदर, जहां पर आज हम खेल रहे हैं गाइस Farming Simulator twenty two नहीं, ट्वेंटी टू नहीं, बिल्कुल नहीं, और ट्वेंटी भी नहीं, हम खेल रहे हैं एटीन। और जहां पर आज हम खेती करने वाले हैं वो भी sunflower का, ठीक है ना गाइस। आज का हमारा स्टार्टिंग हो रहा है sunflower से, क्योंकि हमने canola तो कर लिया था शायद, ठीक है ना, मेरे को याद नहीं है। हाँ, canola का खेती हम लोग कर चुके हैं, बहुत बार करे हैं, बट रिकॉर्डिंग शायद मैं वीडियो बना के अपलोड नहीं किया है, ठीक है ना गाइस। वो बाद में कर देंगे, कोई बात नहीं। वीडियो आ रहा है सबसे पहले हमारा sunflower का, क्योंकि ये हमारा इस गेम का नया, मतलब नया नया ताजा ताजा, क्या बोल रहे इसको, नया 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 ताजा ताजा इसका ये हो चुका है, मतलब एकदम फ्रेश माल उगाने वाले हैं हम आज, ठीक है ना। क्योंकि और साथ ही साथ तो हमारा बिल्स बनाना कंटिन्यू रहेगा ही, क्योंकि हमको काऊ और शीप को भी देखना है। उसके साथ साथ आज हम sunflower के साथ ना एक एरिया में जो हमने शीप्स के लिए, शीप नहीं, अरे पिग के लिए लिए थे ना गाइस, वो वाला एरिया में ना हम क्या करने वाले हैं, एक corn लगा देंगे, ठीक है ना, जिससे कि हमें बहुत ज्यादा प्रॉफिट होने वाला है। काऊ शीप शीप बोल रहा हूँ, पिग बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा, ठीक है ना, और हम सेल करके अमीर बढ़ जाएंगे, ठीक है ना। अमीर बनना हमारा मेन मकसद है, और वो रियल लाइफ में भी है और वो गेम में भी है, ठीक है ना। देखते हैं कहाँ पर कितना बन पाते हैं, ठीक है ना गाइस। तो फिलहाल के लिए गाइस मैं मेरा जो जितना भी काम था मैं लगभग लगभग पूरा कर चुका हूँ। दो खेत अभी रह गया है, जहां पर एक में sunflower लगने वाला है और दूसरे में लगने वाला है corn, क्योंकि वो जो corn वाला एरिया है, देखो एक में sunflower उग भी गया है और इसमें जल्दी से जल्दी फर्टिलाइजर मार देते हैं, क्योंकि फर्टिलाइजर मारोगे तो बहुत ज्यादा, मतलब क्या कहेंगे, बहुत ही ज्यादा फसल का जो ग्रोथ होगा वो बहुत ज्यादा होगा और बहुत अच्छा खासा हमें प्रॉफिट मिलने वाला है, ठीक है ना। और मैंने मैं तुम लोगों को एक बात बता दूं तो Farming Simulator जो 16 था हमारा, तो Farming Simulator के 16 के जैसा ही Farming Simulator 18 भी है, बिल्कुल सिर्फ नया कुछ व्हीकल्स आया है, जैसे कि ये जो फर्टिलाइजर स्प्रेडर मैं यूज कर रहा हूँ ये वाला, और कुछ tractors और कुछ टेक्नोलॉजी में चेंजेस हुआ है। लेकिन Farming Simulator twenty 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 जो है मोबाइल के अंदर वो बिल्कुल ही चेंज है, क्योंकि वो कंप्यूटर वाला वर्जन को ही एकदम से मोबाइल पे लेके आ चुका है, ठीक है ना गाइस। और उसका अभी पहले हम लोग ये जब कंप्लीट हो जाएगा ना, हमारा एटीन का पार्ट जब खत्म हो जाएगा गाइस, तब हम क्या करेंगे, 2022 को लो एंड ग्राफिक्स में एक बार खेलेंगे। जब हम मेरे पास हाई एंड डिवाइस आ जाएगा उसके बाद फिर से खेलेंगे हम हाई एंड डिवाइस में हमारा Farming Simulator 2022 को, ठीक है ना।
ट्वेंटी ट्वेंटी टू नहीं ट्वेंटी ट्वेंटी को, ठीक है ना? जिससे कि हमें ग्राफिक्स का दोनों का ही एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा अमेजिंग रहने वाला है, ठीक है ना गाइस तो फ़िलहाल गाइस सीन कुछ ऐसा है कि मैं थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड में इसको लेके जा रहा हूँ, नहीं तो बहुत ज़्यादा बोरिंग कर देता है। तो मैं लेके ये इसको दूसरा वाला जो हमारा खेत था उसमें लेके आ चुका है और इसमें हम कौन उगाने वाले हैं जो कि मेरे से गलत लग गया था। और मैं इसी के साथ साथ इसको देखो लाइन में भी अरेंज कर दिया है क्योंकि इससे अभी बनने वाला है बेल्स क्योंकि बेल्स को हमें देना वाला है, मैं देने वाला हूँ काऊ को और शीप को, ठीक है ना। और ये जो हमारे से छूट गया था गाइस, ठीक है ना, फाइनली इसको भी हम क्या करते हैं ना, पूरा का पूरा ना इंक्रीज कर, मतलब जो भर देते हैं, ठीक है ना, जिससे कि हमें बहुत ज़्यादा मतलब देखने में अच्छा अच्छा लगेगा, ठीक है ना, देखने में अच्छा खासा लगेगा ना, देखने में, नहीं तो बेकार सा लगेगा देखने में। तो इसी के वजह से हम जल्दी से जल्दी इसको भर देते हैं और हमारा हो चुका है उसमें। और इसको थोड़ा सा वॉश करने के लिए मैं लेके आ चुका हूँ, देख सकते हो गाइस। फिलहाल के लिए वॉशिंग तो चल रहा है बिंदास, पूरा चकाचक कर लेंगे हम इस ट्रैक्टर को, ठीक है ना गाइस। और जो जो गाइस तुम लोगों को मैं एक बात बताता हूँ, इसका जो Farming Simulator में तुम लोग अगर किसी ने, ठीक है ना, Farming Simulator 19 और 22 देखे हो कंप्यूटर वाला, तो मेरे को कमेंट में जरूर बताना कैसा लगा है, वो भी बताना मैं, क्योंकि ये डालने वाला हूँ कुछ दिन बाद से जब मेरा कंप्यूटर आ जाएगा तब Farming Simulator, मेरा बहुत ज़्यादा मन है Farming Simulator 22 को खेलने का, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ही ज़्यादा। सिर्फ कंप्यूटर नहीं है अभी, इसी के वजह से मैं नहीं खेल पा रहा हूँ, ठीक है ना गाइस। तो मैं मिडिल में बेचने गया था थोड़ा सा मिल्क, क्योंकि मेरे को पैसों का ज़रूरत पड़ रहा है, क्योंकि मेरा पास पैसा पूरा पूरी ख़त्म प्राय हो गया था, इसीलिए सब बेच बाच के। देखो गाइस फिलहाल हमारा जो मतलब sunflower था वो भी पक चुका है, क्या बोल सकते हैं कि हार्वेस्ट होने का लायक हो चुका है। तो हार्वेस्ट कर लेते हैं गाइस जल्दी से जल्दी, और अभी नहीं दिखाएंगे कितना ज़्यादा मतलब हमने उगाया है, ठीक है ना गाइस। अभी हम सिर्फ Farming करते रहेंगे करते रहेंगे, जिससे कि बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हमको मिल जाए, ठीक है ना। उसके बाद जो नेक्स्ट वाला पार्ट आएगा, ठीक है ना, इसके मतलब नेक्स्ट वाला जो एपिसोड आने वाला है उसमें हम करने वाले हैं कौन को आ, कौन को मैंने मैं तुम लोगों को बताया था हर एक चीज़ को मैं अभी से लेके चलूँगा, क्योंकि ऑर्डर जब आता है ना, जब तुम्हारे पास चीज़ें नहीं होता है बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है। तो अभी इसके अगले वाले बाद में हम canola करेंगे, canola नहीं करेंगे, canola मैं ऑफलाइन में कर लूँगा। आ, मैं कौन करूँगा इसके बाद वाले आ, मतलब ये में, और शायद से wheat भी करना पड़ जाए, ठीक है ना, एक दो खेत में आ, मतलब एक वेरियस लगा के कर लेंगे, ठीक है ना। इस आज के लिए इतना ही रहने देते, मिलते हैं अनदर वीडियो के साथ। चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करते हुए जाना। Bye bye, see you later guys.